मैम, आप फर्स्ट इंडियन वुमेन Diplomat थे इस्लामाबाद में जो पोस्ट हुए थे। आप उन्नीस सौ सतानवे से 2000 जो बहुत ही टर्बुलेंट पीरियड था इंडिया Pakistan रिलेशंस के लिए, उस दौरान आप Pakistan में पोस्टेड थे अपने हस्बैंड ए आर घनश्याम जी के साथ। ए आर घनश्याम जी डेप्यूट हुए थे भारत की तरफ से जब kandahar हाईजैकिंग हुई थी, उनको kandahar भेजा गया था नेगोशिएट करने के लिए। अभी आपकी एक बुक भी आई है इंडियन वुमेन इन इस्लामाबाद, उस पर हम बात करेंगे। बट मैं ic814 के हाईजैकिंग उस वाले एपिसोड से शुरू करना चाहूँगा।
जी।
क्या आपने वो लेटेस्ट मूवी जो आई है उसको देखी है?
हाँ, देखिए सीरीज वो I think six six episodes हैं उसमें।
कितना रियलिस्टिक है वो जो, क्योंकि आपने तो बहुत क्लोजली इस चीज़ को फॉलो किया था।
नहीं, रियलिस्टिक तो काफ़ी कम है। अ, कई जगह पे बहुत फिक्शनलाइज्ड है। जो उन्होंने दिखाया है वो Kathmandu में तो क्या कहीं भी होना असंभव नहीं है, क्योंकि एम्बेसी में कोई अपने पास वेपन्स नहीं रखते हैं, किसी के पास गन नहीं होती है। और किसी भी फॉरेन कंट्री में जब आप बेस्ड हैं तो उनके नागरिक को उठा के आप ऐसे ले आए अपने एम्बेसी में, और जो जिस तरह से उन्होंने दिखाया उनका जो ट्रीटमेंट करते हैं, तो ये सब तो फिल्मों की बात है, ये असलियत की बात नहीं है। तो इस, उस हद तक वो रियलिस्टिक तो नहीं है।
अच्छा।
और जो kandahar में दिखाया है उसमें तो, क्योंकि उसके बारे में तो दो चैप्टर्स हैं मेरी किताब में, एक इस्लामाबाद साइड का है और एक kandahar की साइड का है, तो उसमें तो पढ़ के आपको दिख जाएगा कि many things are not realistic. मुझे खासकर जो लगा कि इतना टेंस जो एटमॉस्फेयर था वहाँ kandahar में, इतने आपके पैसेंजर्स इतने दिन से प्लेन में hijackers के अ, उसमें चंगुल में थे। एक पैसेंजर की डेथ भी हो चुकी थी जिसकी उन्होंने जिनकी डेड बॉडी दुबई में दी थी, और वो उतना जैसे उसका जो अ, कहना चाहिए जो टेंशन और जो ग्रेविटास होना चाहिए था, अ, वो नहीं उत-, मुझे नहीं नज़र आया।
जो नेगोशिएटर्स थे जिस तरीके
उस जो वो थोड़ा ऐसे लग रहा था कि बहुत जैसे कि कोई लाइटली कर रहे हैं और कोई, पर I don't think वो ऐसी सिचुएशन में कभी लाइट तो कोई हो, ले ही नहीं सकता ना, जब आपके पैसेंजर्स की लाइफ, अ, स्टेक पे है और आप, अ, रोज़ सुबह से शाम तक आप वही कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से हम इनको छुड़ा सकें।
उनको मजा आ रहा है ये सब करने में। हम्म।
आपको पता है आपके देश में उसके पीछे कितनी टेंशन है, तो इतना लाइट तो नहीं हो सकता ना।
हम्म। एक सबसे बड़ा जो क्रिटिसिज्म जो इस सीरीज का आया है वो ये है कि उन्होंने ये नहीं दिखाया कि ये लोग आईएसआई के थे या वहाँ से जो पूरा प्लॉट हुआ था, ये Pakistan का कितना बड़ा इन्वॉल्वमेंट था।
जी। जी। जी।
आप लोगों को कब रियलाइज हुआ कि ये पूरा का पूरा जो है वो आईएसआई और प-, Pakistan ने इसको प्लॉट किया है?
हम लोग को तो मतलब रियलाइज़ क्या, अंदेशा तो हमें शुरू से ही था, अ, कि, अ, क्योंकि उम, जिस तरह से पहले भी hijack होके Pakistan में आ जाते थे एयरक्राफ्ट और तो फिर वो वहाँ की के माहौल को देखते हुए हम लोग को ऐसा डाउट तो शुरू से ही था। लेकिन दिल्ली में I think इन लोगों को जल्दी अंदेशा हुआ जो हमारे हम लोगों के मुकाबले।
हम्म।
और जब एक बार उनकी डिमांड सामने आ गई तो फिर तो कोई डाउट ही नहीं बचा। और बाद में तो ये जाके कंफर्म भी हो गया कि ये पांच लोग कौन थे और ये तो पाकिस्तानी थे, इसमें तो कोई इसमें कोई शक की बात ही नहीं है।
हम्म।
चाहे वो कि कोई नाम यूज़ कर ले, चाहे वो अपनी कोई आइडेंटिटी बहरूपिया बन के अपनी बना ले, लेकिन इसके बारे में तो कोई अब डाउट नहीं है कि वो Pakistan से थे।
बट सबसे ज़्यादा कंफर्मेशन मुझे लगता है कि तभी हुआ होगा जब उन्होंने वो अड़तीस डिमांड रखी थी।
जब अड़तीस डिमांड करी थी।
हम्म उसमें से छत्तीस लोगों की थी, एक 200 मिलियन डॉलर के हंड्रेड डॉलर बिल्स में, और एक जो अफगानी था उसके जो रिमेन्स थे।
जी। जी। सज्जाद अफगानी जी।
हम्म बहुत लोगों को जिनको नहीं पता होगा, जो आपके हस्बैंड हैं ए आर घनश्याम, वो उनको डेप्यूट किया गया था Pakistan से, वो गए थे kandahar में और नेगोशिएशन हुआ और सारी चीज़ें हुई।
जी। जी। जी।
क्या सबसे बड़ी डिफिकल्ट डिफिकल्टी थी वहाँ पे नेगोशिएट करने में?
देखिए छब्बीस की रात को दस बजे हम लोग को हमें मुझे और मेरे हस्बैंड ए आर घनश्याम को हाई कमिश्नर ने अपने घर बुलाया और उस उस वक्त उन्होंने कहा कि भारत सरकार ने फैसला किया है कि घनश्याम को कल सुबह की यूएनसी की फ़्लाइट है, उसको लेके kandahar जाना है।
आपके हस्बैंड का क्या रोल था, मतलब उनका क्या डेजिग्नेशन था वहाँ?
उस हम लोग दोनों उस वक्त में काउंसलर थे, तो मैं पॉलिटिकल काम देख रही थी और वो इकोनॉमिक और कमर्शियल काम देख रहे थे।
ठीक है। कई लोगों ने बाद में बोला कि ए आर घनश्याम को इसलिए भेजा जा रहा है क्योंकि वो रॉ के ऑपरेटिव है।
वो पाकिस्तानियों ने एक्चुअली प्रेस में ऐसा कहा जिससे कि मतलब मुझे पर्सनली उस बात से मुझे बहुत ख़राब लगा क्योंकि ऐसी बात कह के उनकी पहले ही तालिबान के एरिया में कोई फर्स्ट टाइम जा रहा था, वहाँ हमारी एम्बेसी नहीं थी, उनकी रेपुटेशन मतलब उस समय वहाँ पर जिस तरह के इंसिडेंट्स हो रहे थे, जो रेपुटेशन जो थी उसको देख के चिंता का विषय तो था ही कि सबसे पहले उनको भेजा जा रहा है और ऐसे में उनके you know antecedents के ऊपर इस तरह के सवाल उठाना एक तरह से क्या आप किसी को इशारा कर रहे हैं कि भाई इनको ठीक से मत ट्रीट करना।
<laughs> हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे उस बात से मुझे हालांकि उर्दू के अखबार में ये खबर निकली थी वहाँ Islamabad में और काफ़ी सीनियर व्यक्ति थे जिन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था मीडिया को।
हम्म।
लेकिन मुझे इस बात पे बहुत पर्सनली बहुत बुरा लगा था।
हम्म, तो वो वहाँ पे गए फिर उसके बाद।
वो यूएन की फ़्लाइट से वहाँ पहुँचे, प्लेन तो वहाँ खड़ा हुआ था, पच्चीस तारीख को आ गया था और घनश्याम तो वहाँ सत्ताईस की सुबह पहुँचे थे।
हम्म।
तो जब वो वहाँ पहुँचे तो वो हाईजैकर जो उनसे बात कर रहा था, जाते ही वो बहुत मतलब नाराज़ और एकदम एग्रेसिव उसमें था मूड में। और जो फर्स्ट इंटरेक्शन हुआ उसी में उसने ये धमकी दे दी कि लोगों को मारना शुरू करेंगे और उनकी तो मतलब इसीलिए मैंने जो शुरू में आपको कहा कि जो टेंशन रही होगी कि फर्स्ट इंटरेक्शन से उन्होंने धमकी दे रखी थी लोगों को मारने की, तो ऐसे में आ, मतलब यू आर वेरी सीरियस.
हम्म। हम्म।
आपको पता है कि इसमें थोड़ी सी भी आपने अगर भूल करी या थोड़ा सा भी आपका पाँव फिसला तो इसके नतीजे बहुत खराब हो सकते हैं।
आपके हस्बैंड ने जो लिखा है उसमें, उससे मुझे लगता है कि पहले जब वो बात कर रहे थे, उन्होंने शुरू किया नेगोशिएशन, तो थोड़ा सा टोन जो था वो अलग था, लेकिन जैसे जैसे वो चला ना, मतलब पहली ही कॉल में वो एकदम से समझ गए कि ग्रेविटी क्या है सिचुएशन की।
जी। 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 जी, जी। जी, बिल्कुल।
तो वो ऐसा नहीं हो सकता कि आप दो दिन तीन दिन उसी भाषा में बात कर सके, क्योंकि वो बहुत आपके एक ऐसे शब्द बोलने से किसी की जान जा सकती है।
बिल्कुल, आपकी बात से ओवर एक्साइट होके या एजिटेट होके या एग्रेसिव हो जाए तो उस जिसका खामियाना आपके लोगों को भुगतना पड़ेगा।
मैम आपने बाद में जब जैसे सर आए होंगे घर पे और जब बात की होगी, तो आपने कुछ ऐसा डिस्कस किया कि क्या सबसे मुश्किल पल उनके लिए रहा होगा उस पूरे चार तीन चार दिन जब वो रहे वहाँ पे?
हम्म। जी। सबसे मुश्किल वही था जब वो पहले पहुँचे थे और जब हाईजैकर ने जो हाईजैकर उनसे बात कर रहा था, जब उसने धमकी दी कि वो मारना शुरू कर देंगे लोगों को, और तब तक हमारी टीम नहीं पहुँची थी।
हम्म।
आ, हम लोग उस वक्त काफ़ी यंग ऑफिसर्स थे, काउंसलर तो बने थे, नए नए बने थे, और आपकी टीम भी नहीं, आपके सीनियर भी नहीं पहुँचे हैं, आप किसी को किसी को कंसल्ट भी नहीं कर सकते।
हम्म, और शायद वो फोन भी कर रहे थे तो उधर से मना कर दिया था जो Pakistan में इंडियन हाई कमीशन था कि बार बार फोन मत करो, तो
जी, जी। नहीं, बार बार फोन करने के लिए नहीं एक्चुअली, क्योंकि ओपन लाइन पे ओपन लाइन पे आप बात करें तो सभी को पता था कि हमारी लाइन तो हमेशा ही सुनी जाती है।
इनसिक्योर लाइन थी। अच्छा, इसमें जैसे अड़तीस डिमांड जो थी, छत्तीस लोगों की और दो और जो डिमांड थी, उसको इतना कम करके तीन लोगों को छोड़ा लास्ट में, तो वो वहां तक कैसे, मतलब वो कैसे एग्री करवाया, क्योंकि उनके पास तो बहुत लेवरेज था, तो एग्जैक्टली हुआ क्या?
जी। जी। जितना किताब में लिखा है उससे ज़्यादा तो ना मुझे पता है और ना ही मैं बता सकती हूँ।
हम्म।
अगर पता होता तब भी नहीं, क्योंकि ये सब चीज़ें थोड़ा थोड़ा सा तो रखना पड़ता है। एक्चुअली ये हमारे जो निगोशिएटर्स थे, ये उनकी आई थिंक काबिलियत माननी चाहिए, क्योंकि 36 लोगों से उन्होंने और इसके ऊपर उन्होंने कितनी मशक्क़त की होगी।
हम्म।
टू एंड फ्रो जैसे कि घनश्याम ने अपने उसमें चैप्टर में डिस्क्राइब भी किया है कि कभी कभी मतलब वापस सर्कल पे, उस पे पॉइंट पे पहुँच के और फिर से दोबारा से और बार बार मतलब ये है कि आप अगर फिसले भी तो आपको दोबारा से उस पर फिर से मेहनत करनी है तो उस पर मेहनत करके उसे उन उन लोगों को नीचे लाया गया।
हम्म।
जिसमें हमारी टीम के पास आ, किसी किस्म की कोई सिक्योरिटी नहीं थी। तालिबान को हम रिकग्नाइज नहीं करते थे। तो तालिबान के जो Pakistan के साथ जो भी उस समय जो रिश्ते थे उनके बारे में तो कोई बात किसी से छुपी नहीं थी।
हम्म।
पर एक केवल उन लोगों की डिसएडवांटेज थी वो ये कि वो रमज़ान शरीफ के दिन थे और hijackers जो थे वो फास्टिंग पे थे।
हम्म।
तो मतलब जिससे थोड़ा सा थोड़ा सा उनकी एनर्जी लेवल शायद हो सकता है कम हुई हो उसके कारण।
वो भी थोड़े डेस्परेट। हम्म।
बट ये बहुत ही टीडियस और बहुत ही पेनस्टेकिंग एफर्ट था जिससे कि इन लोगों ने ये रिज़ल्ट अचीव किया था।
एक बात ये भी बोली गई कि जैसे तालिबान का जो के भी दो फैक्शंस वहाँ पे काम कर रहे थे और आपस में भी उनका भी वो चल रहा था क्योंकि एक फैक्शन जो मुल्ला उमर वाला था वो चाहते थे कि जल्दी से ये सब ख़त्म हो और शायद एक वार्निंग भी दी गई थी कि एक या दो दिन में इसको कर लो नहीं तो जाना पड़ेगा छोड़ के।
I think Ajit Doval ji ने भी एक uh, कई साल पहले कुछ इंटरव्यू भी दिया था इसके ऊपर और कुछ तो सी उसमें जो सीरीज़ आई है उसमें भी कुछ इस तरह की हिंट अवेलेबल है। अब इसमें सच्चाई कहाँ तक है वो मुझे नहीं पता, लेकिन ये बात तो ज़रूर है कि बहुत लंबे समय तक अगर ये खिंचता तो तालिबान तो इस बारे में थोड़ा सा मतलब उनको उन उनकी धरती के ऊपर ये सब हो रहा था तो थोड़ा सा इम्पेशंस उनमें आएगी, ऐसा तो अंडरस्टैंडेबल है कि ऐसा तो हुआ होगा, होना स्वाभाविक है मतलब ऐसा होना।
हम्म। ये रेड बैग वाली क्या कहानी है उस प्लेन में?
कुछ अंदेशा था जो कि शायद अजीत डोभाल जी को मिला था कि आ, कोई मिडनाइट के टाइम पर भारत के लिए वो कोई तोहफा छोड़ के जा रहे हैं।
जब वो खाली हो गया था
तो घनश्याम को तो यही फिर आदेश हुआ कि आप गेस्ट हाउस जहाँ ठहरे थे वहाँ मत जाइए और आ, सब लोग साथ रहिए और प्लेन में नहीं, मतलब जहाँ बाकी लोग हैं, पत्रकार वगैरह भी थे काफ़ी, तो जहाँ वो लोग हैं वहाँ पर आप लोग भी रहिए।
तो दो पायलट थे तो उसमें से एक पायलट घनश्याम को नहीं मिले। एक पायलट पता चला कि वो प्लेन में अपना ट्राई कर रहे थे कि सब चीज़ ठीक से, क्योंकि अगले दिन उनको फ्यूल मिलते ही प्लेन को लेके वापस आना था।
हम्म।
तो प्लेन ठीक हालत में है, चलाने लायक है कि नहीं तो वो सब वो टेस्ट कर रहे थे। तो ये लोग उनको ढूँढने के लिए गए कि भाई प्लेन से अब उतरिए आप और you have to come to the lounge, मत प्लेन में किसी को नहीं रहना है। तो जब ये जाने लगे तब इन्होंने देखा कि एक गाड़ी खड़ी है और उसकी हेडलाइट ऑन है और जो प्लेन का जो होल्ड होता है उसकी तरफ़ फोकस्ड है और कोई आदमी है जो प्लेन से लाल रंग के बैग्स निकाल निकाल के दिखा रहा है।
अच्छा।
तो गाड़ी में कोई लोग बैठे हैं लेकिन उनके शीशे तो डार्क थे तो दे कुडंट से कि कौन बैठा है।
हम्म।
लेकिन कोई था जो बैठा हुआ था उसमें गाड़ी में या कोई थे जो बैठे थे शायद कोई हाईजैकर ही क्यों ना हो और वो देख के बता रहे थे कि नहीं ये बैग नहीं मतलब जो भी बैग था।
हम्म। हम्म।
तो बाद में दो साल के बाद शायद ये ये पता चला कि उसमें शायद कुछ ग्रेनेड थे या शायद उनके ओरिजिनल पासपोर्ट्स थे। अब एग्जैक्टली क्या था इसके बारे में हम लोग को कोई कोई जानकारी नहीं है।
ये भी क्लियर नहीं है कि वो अफगानियों के थे या फिर वो जो Pakistan के हाईजैकर थे उनके थे, ये भी क्लियर नहीं है।
मोस्ट प्रॉबेबली जो hijackers थे शायद उन्हीं के रहे होंगे ना क्योंकि प्लेन की होल्ड के होल्ड में थे।
हम्म।
तो प्लेन के होल्ड में तो सामान उसी का होगा, होगा जो प्लेन के अंदर रहा होगा।
पहले क्या इतनी सिक्योरिटी लैक्स होती थी कि वो बैग वगैरह में ग्रेनेड डाल के आप चले जाते थे?
कोई ना कोई तो सिक्योरिटी में ढील तो हुई है वरना कोई हाईजैकिंग बिना सिक्योरिटी की ढील के तो पॉसिबल ही नहीं है ना कोई भी वेपन कैसे आप ले जा सकते हो।
हम्म। हो सकता है कि वो लाहौर में भी तो रुका था ना, तो वहाँ पे भी किसी ने रखा।
कुछ लोग ऐसा भी कभी कहते हैं क्या पता बट I don't know मुझे इसके बारे में नॉलेज नहीं है।
हाँ। बहुत लोग आज भी उस तरीके से अजीत डोभाल साहब का भी मजाक उड़ाते हैं, तो वो ये करते हैं कि देखो ये तो आज भी एनएसए हैं और इन्हीं के कारण वो सब हुआ कि छोड़ने पड़े, स्ट्रॉन्ग स्टेप्स नहीं लिए और अभी इनको इनका जो इमेज है वो अपने आप को जेम्स बॉन्ड तरीके से प्रेजेंट करते हैं। आप इन सब चीज़ों को, क्रिटिसिज्म को किस तरीके से देखते हैं?
कहने के लिए तो सब आसान होता है आ, कहने के लिए कि अगर ऐसा होता तो ऐसा हो सकता था या हम होते तो हम ये कर दे सकते थे। पर जिसने डील किया है असली असलियत तो उसको पता है ना। उस वो जो उस वक्त जो वहाँ सिचुएशन थी वो तो उनको पता है जो लोग वहाँ पर उस टीम में थे।
हम्म। जिन लोगों को छोड़ा गया उन्होंने जो काम किए हैं और इतने सारे लोगों की हत्या का के जिम्मेवार वो हैं आज, तो एक उस समय भी एक व्यू था सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट में कई लोगों का कि अगर हम कुछ नेगोशिएट नहीं करते तो ज़्यादा ठीक रहता। कि ये भी बोलते हैं कि चलो 175 जो लोग थे वो अगर उनको मार भी देते ये लोग तो भी इतना बड़ा कॉस्ट हमको नहीं देना पड़ता जो इनको छोड़ने की वजह से दिया गया।
हम्म।
वो बाद में हालाँकि प्रूव हुआ with hindsight we can say कि दे प्रूव्ड मोर कॉस्टली।
hmm या अब ये तो मतलब
नहीं मैं मतलब इसमें सवाल ये है कि जो फैमिली मेंबर्स थे और जो यहाँ पे आके पार्लियामेंट के आगे और सबके एक तरीके से इमोशनल जो ब्लैकमेल भी हुआ आ, सरकार के सामने उनको फोर्स करना पड़ा क्योंकि पूरी मीडिया में वो चीज़ रोज़ दिखा रहे थे रोते हुए और ये सब प्रोटेस्ट करते हुए।
हम्म। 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 जी हाँ।
तो सिक्योरिटी वाले और जो सोल्जर्स हैं वो भी ये फील करते हैं कि क्या ये देश की के लिए मर मिटने का जो चीज़ है वो सिर्फ हमारी जिम्मेवारी है क्या? क्या सिविलियंस जब इस मुसीबत में पड़ते हैं तो क्या उनकी कोई जिम्मेवारी नहीं होती? आप इस पे क्या सोचते हैं?
नहीं जिम्मेवारी तो देश के प्रति सबकी होनी चाहिए ये तो I believe लेकिन ये भी है कि जिसने जैसे अगर मैं एक Diplomat थी मैं मैंने अपनी चॉइस दी मुझे पूछा गया कि आप ये जगह खाली है तो मैंने उसमें चॉइस दी कि हाँ I am willing to go to Islamabad. अब वहाँ जाके अगर कोई मुसीबत आई मेरे लाइफ में तो उसकी जिम्मेवारी तो मुझे लेनी पड़ेगी क्योंकि मैंने अपने चॉइस से मैं मैं मुझे किसी ने फोर्स नहीं किया कि आप भारत सरकार में ये नौकरी करें या आप इस जगह पर आप पोस्टिंग में जाएँ।
हम्म।
तो सिविलियंस के ने वो चॉइस नहीं की है। तो इसलिए उनके पास ना वो ट्रेनिंग है ना वो हो सकता है कि वो संयम भी ना हो। तो थोड़ा बहुत ये तो उस वक्त मुझे भी ऐसा लगा था कि जैसे इमोशनल कंट्रोल अगर रहे तो बेहतर है because ऐसे में लोग अगर संयम भूल जाएँगे तो सरकार के लिए तो बिल्कुल ही हाथ बन जाएँगे उनके।
हम्म।
पर जो आपने सवाल किया कि 175 लोगों की जान अगर चली जाती तो अब ये तो हमें हाइंडसाइट से पता चल रहा है कि इन्होंने जो मसूद अजहर छोड़े गए हैं तो इनके इन्होंने हमारी हमारे लिए कितना बड़ा ये चैलेंज बने और कितनी इन्होंने टेररिस्ट टेरराइज किया लोगों को कितनी टेररिस्ट इंसिडेंट किए इन्होंने। पर उस वक्त तो आपको पता नहीं था। तो
तो बेसिकली अगर वो हो जाता तो फिर ये बोलते कि छोड़ देना चाहिए था, इतने सारे लोग मरवा दिए।
मतलब अगर दोनों तरफ से अगर आप देखें तो ये ये इन इस तरह के सवालों के ऊपर मतलब ये I should say कि ये अटकल अटकलबाजी है कि अगर ये होता तो वो हो जाता वो होता तो वो हो जाता।
बेसिकली दोनों चीज। हम्म। हम्म।
तो वो एक अंग्रेज़ी में कहावत है कि if my aunt had moustache I would be the king of England. तो अगर मेरी तो मतलब कि अगर ये
हाँ, वो वो सिद्धू बोलते हैं कि मेरी चाची की मूछें होती तो मैं उसे चाचा ना कहता।
तो तो एग्जैक्टली, तो ये कहना मतलब कि ऐसा होता कि वैसा होता, एंड ऑफ द डे जो हुआ वो हमारे हमें ज्ञात है, उससे हमें सीख लेनी चाहिए।
हम्म।
जो भारत ने उस पर कई नए प्रोटोकॉल बनाए, नए मतलब अब सिक्योरिटी हमारे यहाँ टाइटन हुई, तो ये हमारी that is the learning we have to get from.
हम्म।
अगर हम वो उसमें से सीख ना लें तो वो हमारी गलती ज़रूर होगी।
मैम एक और बात जो आपने इस पुस्तक में अपने में लिखी है कि, कि Indian diplomats को पिकअप करना, उनको हैरास करना, ये बहुत कॉमन है Pakistan में।
जी हाँ। जी जी।
तो मैं चाहूँगा कि वो आप एस्पेक्ट बताएं, एंड बिकॉज आप एक महिला थे वहाँ पे पोस्टिंग आपकी थी, तो आपको भी तो मतलब वो तो एक महिला के लिए तो और भी डिफिकल्ट हो जाता है कि जिस तरीके से वो स्टॉकिंग करते हैं, हैरेसमेंट भी हो जाता है, and you feel so insecure एक मतलब ऐसे देश में।
हम्म हम्म। हम्म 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 या यस।
तो वो मैं चाहूँगा कि वो एक्सपीरियंस बताएं and how difficult it is for Indian diplomat.
जब वहाँ हम लोग पहुँचे तभी से हमारे पीछे तो उनकी सिक्योरिटी वाले लग गए, हम पे नज़र रख रहे थे। एक तो वो उनका फंक्शन था, दूसरे वो उनकी प्रेजेंस से जो पाकिस्तानी अगर कोई हमसे मिलना चाहते थे तो उनको उनकी उनकी विजिबल प्रेजेंस देख के वो खुद ही पीछे हट जाते थे।
हम्म,
तो उससे एक जो हमारे और लोकल पॉपुलेशन के बीच में एक जो दायरा है वो बढ़ जाता है।
हम्म।
तो ये इसका डुअल पर्पस है, तभी वो इतना विजिबल वे में हमें फॉलो करते थे। उनकी गाड़ी एकदम हमारे पीछे रहती थी।
कोई उनको प्रिटेंड नहीं करना था कि छुप के देख रहे हैं।
दोनों कोई ये नहीं है कि कोई छुप के देख रहे हैं, बल्कि वो बहुत बहुत ओपनली देखते थे।
हम्म, हम्म,
जैसे मैंने उसमें किताब में लिखा है कि कराची में एक बार मैं किसी के घर गई थी तो सात आदमियों ने मुझे फॉलो किया। एक उसमें पांच आदमी एक गाड़ी में बैठे थे वाइट कलर की, और दो आदमी एक मोटरसाइकिल पे बैठे थे।
हम्म।
तो मेरी गाड़ी के पीछे सात आदमी आए, और जिनके घर हम गए, वो पाकिस्तानी थे, जिनके जिन्होंने मुझे जिनसे मैं कॉल ऑन करने गई थी, तो उन्होंने अपने स्टाफ को कहा कि जो इनके पीछे आए उनको भी चाय पिला दीजिए।
हुसैन हक्कानी।
हुसैन हक्कानी।
हाँ।
तो मैंने उनको यही कहा कि मैं तो बहुत एक्सपेंसिव गेस्ट हूँ आपकी, क्योंकि मैं अकेले नहीं आई हूँ, मेरे साथ सात लोग और आए हैं। तो वो तो बहुत ओपनली फॉलो करते थे और बहुत ओपनली जाके वहाँ वेट करते थे हमारी।
हम्म।
और जैसे हमारी हाई कमीशन के बाहर में एक कॉर्नर पे एक पेड़ था, उसके नीचे बेंच वेंच थी, ये लोग अपने वहीं पर बैठे रहते थे। और जब कोई वो जिस क्योंकि वो असाइंड होते थे कि, कि आप इस ऑफिसर के साथ आपकी उनकी ड्यूटी रही होगी जिसके साथ तो जब वो सुबह आएँगे तो उसको जब वो ऑफ़िस चले जाएँगे तो ये बाहर बैठ जाएँगे और जब वो ऑफिसर निकलेंगे तो ये अपना गाड़ी या मोटरसाइकिल जो भी उनका है वो उठा के उनके पीछे पीछे फॉलो करने लगेंगे।
हम्म। हम्म।
तो एक बार उन्होंने हमारे एक गार्डनर को उठा लिया, उसकी मैंने कहानी लिखी है।
हम्म।
और वो इतना नर्वस हो गया क्योंकि उस भाई वो बेचारा माली का काम करता है, उसको एम्बेसी का कुछ पता आता नहीं है और वो लोग उस उसके you know उसको अब टॉर्चर का धमकी दे रहे होंगे जो भी पकड़ के ले गए उसे।
हम्म।
तो छोड़ तो दिया उन्होंने क्योंकि उनको समझ आ गया होगा कि इसको कुछ पता नहीं है।
हम्म।
लेकिन वो नर्वस बहुत हो गया। तो उसको मैंने जब मुझे उसको थोड़ा ये करना था कि ढाढ़स उसके अंदर उसके अंदर हिम्मत आ जाए तो उसको मैंने कहा चलो बाहर और हम लोग वहीं उनके सामने जाके खड़े हो गए। जहाँ वो लोग दूसरी तरफ़ बैठे थे हम अपने गार्डन देखने लगे वहाँ और मैं उससे बातचीत करने लगी कि यहाँ ऐसे पौधे लगाओ ये जो गंदगी हो रही है इसकी सफ़ाई करो ऐसे वैसे करके हम जितना देर उसको उसका एकदम कामनेस आ गई उसके अंदर उतनी देर हम तो वो हमारे सड़क के दूसरी तरफ़ वो बैठे हुए थे सबके सब।
हम्म।
कोई कोई उनको झेप नहीं है कोई उनको हेजिटेशन नहीं है कोई वो छुपने की कोशिश नहीं करते हैं।
मारपीट भी होती थी?
जब हमारे लोग लोगों को पिकअप करते थे तो तो उन तो उनकी पिटाई तो होती थी उनके उनके साथ टॉर्चर तो होता था। एक हमारा एक ऑफिसर का मैंने लिखा है तो उनको वो ले गए थे तो उन्होंने बाद में आके फिर हमें डिस्क्राइब किया कि उनको दीवार के पास उन दीवार के साथ उनको खड़ा कर दिया गया हाथ ऊपर करके तो उनकी बैक में उन्होंने रबर के बैट से उनकी पिटाई करी। तो उनके शरीर के ऊपर निशान नहीं आए क्योंकि रबर के बैट से उनकी टॉर्चर हुई।
हम्म। हम्म।
और लेकिन उनको इतना तकलीफ़ हुई कि वो कई दिन तक कुर्सी में ये नहीं बैठ पाते थे और ना ही अपने पीठ के बल वो सो पाते थे। उन नहीं कुछ नहीं वो बेचारे बिल बिल वगैरह प्रोसेस करते थे अखबारों के।
क्या वो इतना इम्पोर्टेंट उस पोजीशन पे थे? तो
तो उनको उठा लिया उनको कोई उनको लगा होगा कि कुछ इनको पता होगा या उनसे उनसे कुछ पूछना होगा। एग्जैक्टली क्यों उठाते थे वो लोगों को ये तो आ, मतलब उन्हीं को पता होगा। आ, लेकिन उनको उठा लिया उन्होंने उनको कुछ भी नहीं उनको भी नहीं कोई खास।
हम क्या करते थे रिटेलिएशन में?
नहीं देखिए भारत यहाँ पर क्या करता है वो तो मैं उसके बारे में तो मुझे आइडिया नहीं है। लेकिन ऐसा उनको वो लोग ऐसा हमारे ऊपर भी इल्ज़ाम लगाते थे कि पर एक केस का मुझे मालूम है कि हम हमने कोई उसको टॉर्चर वॉर्चर वगैरह नहीं किया था हमारे लोगों ने।
हम्म।
लेकिन जब वो गया तो वो अपने पट्टी वट्टी बंधवा के ऐसे गए जैसे कि उनको पता नहीं कितना टॉर्चर किया गया है।
तो क्या यहाँ पे फिर कोई रिटेलिएशन नहीं होता था कि
नहीं यहाँ पे एग्जैक्टली क्या होता है वो तो मुझे मैं उसके बारे में तो कमेंट नहीं कर सकती। लेकिन जैसे एक केस में हुआ था कि एक आदमी को उठाया था तो उनके दो आदमी कोई शॉपिंग कर रहे थे और उसके बाद थोड़ा कुछ दो घंटे के लिए या कुछ वैसे जैसे अनट्रेसेबल हो गए। उन दिनों कोई मोबाइल फ़ोन इतने सबके पास होता नहीं था, उन्होंने बताया होगा अपने घरों में नहीं पहुँचे होंगे।
हम्म।
तो उस उसके बाद हमारे आदमी को छोड़ दिया गया।
हम्म। Pakistan के तो तीन साल आपके लिए बहुत हैपनिंग हुए होंगे।
जी।
अ, लेकिन इसके अलावा आपकी सबसे बेस्ट पूरे करियर में सबसे बेस्ट पोस्टिंग आप किसको कहेंगे या जहाँ की अच्छी यादें हैं?
अब आमतौर पे लोग सोचते हैं कि आ, मुझे शायद अफ्रीका की पोस्टिंग नहीं अच्छी लगी हो क्योंकि यूरोप का जनरली लोग अट्रैक्शन समझते हैं कि मतलब पेरिस गए और लंदन गए और बेल्जियम गए और ये सब के सामने कहाँ घाना और आकरा और बुर्किना फासो।
हम्म।
लेकिन मुझे वहाँ भी बहुत आनंद आया वहाँ के लोग मुझे इतने अच्छे लगे और उनके उनका खाना मुझे इतना अच्छा लगा कि भाई वो जैसे जैसे घाना में खाना बनाते हैं तो भले उनके पास वो स्पाइसेस नहीं है जो हम लोग यूज़ करते हैं।
हम्म।
हमारे तो खाने में तरह तरह के और फिर हमारे ये कि इसमें मेथी पड़ेगी तो इसमें कुछ और पड़ेगा, ज़ीरा पड़ेगा मतलब हम लोग की तो कुजीन बहुत कॉम्प्लेक्स है।
हम्म।
तो उनके पास उतने स्पाइस नहीं है, लेकिन उनका जो बेसिक जो खाना बनाने के उनका तरीका है कि वो उसमें मतलब अनियन पड़ेगा और उसमें क्या कहते हैं टमाटर पड़ेगा। जैसे हम लोग पालक का साग बनाते हैं तो वो लोग उसको बोलते हैं पलावा सॉस। तो अलग अलग उसमें हरी सब्ज़ियाँ मतलब पत्ते साग जो है वो उसको चॉप करके और उसमें फिर वैसे ही जैसे हम लोग टमाटर के साथ उसको कुकिंग करते हैं तो वो लोग भले उन लोग पाम ऑयल यूज़ करते हैं, हम लोग पाम ऑयल नहीं यूज़ करते।
अच्छा। हम्म।
और फिर वो उसमें जो मेलन के सीड्स होते हैं खरबूजे के, उसको कूट के उसमें डालते हैं।
अच्छा।
लेकिन टेस्ट ऐसे लगता है कि हम पालक का साग खा रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसे ऐसी ऐसी चीज़ें जो है ना, जैसे भले अलग है लेकिन फिर हमें अपनी जो कल्चर है उसकी झलक उसमें थोड़ी सी दिखाई पड़ती है, तो एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्सपीरियंस लगता है।
हम्म।
तो जैसे लंदन का एक अपना एक्सपीरियंस है और ऑब्वियसली वो एक्साइटिंग है, या New York सबको मालूम है कि एक बहुत एक्साइटिंग ऑब्वियसली जगह है।
हम्म।
लेकिन जब मैं अकरा गई तो मेरा वो एक्सपेक्टेशन कोई नहीं, क्योंकि मैं तो New York में अमेरिका में रह के फिर चार साल उसके बाद मैं अफ्रीका गई, तो मेरा एक्सपेक्टेशन तो वो नहीं था।
हम्म।
लेकिन जब वहाँ रह, रहने का मुझे मौका मिला तो फिर वहाँ की चीज़ें भी मुझे मुझे इतनी दिलचस्प लगी कि जो मैंने अगली किताब लिखी है वो अफ्रीका के घाना के घाना और बुर्किना फासो के बारे में लिखी है कि
अच्छा, सबसे चैलेंजिंग कौन सी थी पोस्टिंग?
चैलेंजिंग जो सबसे ज़्यादा थी वो Pakistan was the most challenging.
हम्म।
इन सम वेज UK भी मेरे लिए काफ़ी चैलेंजिंग पोस्टिंग थी क्योंकि कई बार हमारी हाई कमीशन के सामने डेमोन्स्ट्रेशंस वगैरह हुए क्योंकि जैसे आ, मेरे टेन्योर के दौरान आर्टिकल 370 का डिसीज़न भारत सरकार ने लिया तो Pakistan में तो उस समय हमारे एम्बेसी के ऊपर हाई कमीशन के ऊपर काफ़ी लोग आ गए थे पाँच छः हज़ार लोग आ गए थे।
हम्म। वहाँ पे तो सबसे ज़्यादा हम्म। ऑलमोस्ट राइट्स हुए थे उधर तो लोग। हम्म।
मैं उस वक्त हाई कमीशन में ही थी और हमारे लोग फंस गए थे इंडियन।
हम्म। तो उस इस जब इस टाइप की सिचुएशन होती है तो व्हाट इज़ द प्रोटोकॉल आप लोग क्या करते हैं मतलब?
इस सब हम तो पहले से ही हमें अंदेशा तो था ही कि ऐसी सिचुएशन डेवलप हो सकती है।
हम्म।
जैसे हमारी तो भारत की डायस्पोरा काफ़ी बड़ी है वहाँ, लेकिन Pakistan की भी बड़ी है।
हम्म।
और उनकी हाई कमीशन मतलब काफ़ी उन्होंने उसको अपना प्लेग्राउंड टाइप बना रख, बना दिया था उस वक्त तो कि जो भी कुछ होता था तो वो हमारी एम्बेसी के सामने फिर कुछ लोग कभी कम कभी ज़्यादा लोग पहुँच जाते थे और शोर वोर मचाते थे।
हम्म। हम्म।
तो पूरा हमारा ड्रिल तो पहले से था कि भाई आप जितना भी एसेस करें पहले तो कि कितने, कितना आपको कितने लोग आएँगे, कितने, किस किस्म की आपके लिए चैलेंज आएगी और फिर आप उसको जगह जगह जो, जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं आप उनके साथ लिखित में और वर्बली और मीटिंग करके आप जितनी अपनी सुरक्षा अश्योर कर सकते हैं आप उसको बनाइए।
तो आपको क्या मेयर के साथ कोऑर्डिनेट करना पड़ता है या पुलिस ओके।
नहीं, पुलिस डिपार्टमेंट ऑटोनमस है वहाँ पे, मेयर उनका बजट कंट्रोल करते हैं, लेकिन जो पुलिस मेट पुलिस जो है, मेट्रोपॉलिटन पुलिस, वो ऑटोनमस अपने सक्षम है।
ओके। हम्म।
तो उनके साथ हम लोग रेगुलर, बल्कि इस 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 समय तो मैंने खुद ने भी मीटिंग ली थी और काफ़ी हमने उनको अलर्ट करने की कोशिश करी कि जो हमें नंबर सुनाई पड़ रहे हैं कि पाँच छः हज़ार लोग आ सकते हैं, तो वो शायद उन्होंने हमारी बातों को उतना सीरियसली नहीं लिया या उनकी इंटेलिजेंस थोड़ी फेल हो गई, I don't know.
हम्म। हम्म।
लेकिन उन्होंने उतने लोग जितने तैनात करने चाहिए थे, जितनी सिक्योरिटी उतने उस उसके मुकाबले कम की।
नहीं। हम्म।
की तो थी, बंदोबस्त तो की थी, ऐसी बात नहीं है, लेकिन जितना करना चाहिए था उतना नहीं किया।
जब प्रोटेस्ट हो रहा था तब आप अंदर ही थे?
हाँ, मैं अंदर थी और मैं बल्कि ऊपर ऊपर की मंजिल पे चढ़ के साइड में जहाँ हमारे कुछ लोग मना रहे थे पंद्रह अगस्त, तो मैं देखने गई कि भाई वहाँ क्या परिस्थिति चल रही है, क्योंकि वो लोग एक तरफ को नीचे की तरफ थे और दूसरी तरफ थोड़ी ऊंची जो वहाँ पे से वो लोग पाकिस्तानी लोग सब ओरिजिन के जो लोग थे, तो वो लोग मतलब डेमोन्स्ट्रेशन वगैरह कर रहे थे, चिल्ला रहे थे और
हम्म।
तो जब मैं ऊपर गई तो मैंने देखा कि पीछे की तरफ़ से भी लोग आने शुरू हो गए।
हम्म।
मतलब रहना तो उनको सबको सामने चाहिए था, लेकिन इतने ज़्यादा लोग हो गए कि वो दूसरी तरफ़ से आने शुरू हो गए।
हम्म।
तो तब मैंने फिर अपने लोगों को कहा कि भाई हमारे लोगों से कहो कि जल्दी से अंदर आ जाए या घर जाएँ, अब यहाँ ना रुकें।
हम्म।
तो तब तक उनका फ़ंक्शन ख़त्म नहीं हुआ था। तो उन्होंने कहा कि नहीं अभी नहीं, अभी नहीं। अच्छा इतना उनको शायद एक तो नीचे नीचे खड़े होके उनको दिख भी नहीं रहा होगा कि पीछे से कोई आ रहे हैं लोग, और इतना कभी हुआ नहीं था ऐसे, तो इसलिए उन्होंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया होगा।
हम्म। हम्म।
तो वो उस और लेडीज़ थी, गाने वाने वो डांस गाना जैसे पंद्रह अगस्त के दिन सेलिब्रेशन में जैसे करते तो वैसे ही हो रहा था। उनका भी बच्चे भी थे, एल्डरली कुछ लोग थे।
हम्म। They were also not taking it seriously.
उन्होंने उतना उनको वो मतलब नहीं उनको रियलाइज़ हुआ कि कि इतना सीरियस हो जाएगा।
अंदाजा नहीं था। हम्म।
और उधर से फिर जब उन लोगों ने ना जो डेमोन्स्ट्रेटर्स थे उन्होंने फ्रोज़न कहीं से डिपार्टमेंटल स्टोर से जाके फ्रोज़न वाटर बॉटल्स की वो ले आए, मतलब खरीद के ले आए, और वो मारनी फेंक के फेंक फेंक के मारनी शुरू करी। तो कुछ लोगों को जैसे एक आध को तो चोट लग गई थी, बाकी फिर वो एक बेसमेंट का थोड़ा जैसे खिड़की होती है उसकी जो लेज होती है उसके नीचे बैठ के इन लोग कई घंटे बेचारे, और हमारे मतलब मैं तो दरवाजे तक गई देख तो वो बाहर से उन लोग के बात करने की आवाज़ आ रही है, और फिर मैं उनके मंत्री के सब मतलब ट्राई कर करके कि कैसे अपने लोगों को अंदर लाया जाए, बड़ी मुश्किल से उनको हम अंदर ला पाए उस दिन।
हम्म। हम्म। तो तब आप मतलब कॉल वगैरह कर रहे होंगे पुलिस को भी और वहाँ पे जो जो आपके साथ जिनका इंटरेक्शन होता है तो क्योंकि मतलब जो इमरजेंसी सिचुएशन हो रही है डेवलप कि आप भेजिए और पुलिस।
रेगुलरली। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। नहीं मैंने तो जो उनकी होम secretary के दफ्तर में, मतलब होम मिनिस्टर जिनको होम secretary वहाँ कहते हैं, उनके दफ्तर में फ़ोन किया, फिर उन, उन उनके यहाँ कुछ हो गया था तो पर उनसे मैंने फिर व्हाट्सएप किया, फिर वो ऑफिस में नहीं थी तो उन्होंने किसी का हाँ तो उन्होंने किसी से लिंक किया मुझे कि आप उनको किसी को आदेश दिया होगा, तो फिर मैं उनके साथ टच में थी।
प्रीति पटेल थे क्या उसमें? हम्म।
फिर लास्ट में मतलब थोड़ा समय लगा, लेकिन उन, उन्होंने वो माउंटेड पुलिस भेजी, घोड़े पे सवार होके लोग आए और उन्होंने लोगों को दूर किया दरवाजे से और एक छोटा सा पतला सा कॉरिडोर बनाया।
हम्म।
और हम लोगों को ऐसे आया कि बस अब इतने मिनट के मिनटों के बीच आप अपने लोगों को अंदर कर लीजिए, क्योंकि हम उससे ज़्यादा देर तक रोक नहीं पाएंगे भीड़ को।
हम्म। सोचो।
तो बड़ी मुश्किल से फिर लोगों को
इतना तो मतलब सिक्योरिटी इंडिया में मिल जाती है कि कुछ अगर आप कॉल कर दो मिनिस्टर को इस लेवल पे।
बिल्कुल। तो टाइम लगा, लेकिन बच गए, सब लोगों को बचा लिया। और इतनी टेंस सिचुएशन थी कि मतलब और इतने लंबे इतने घंटों के लिए तो इसलिए चैलेंजेस तो यूके में यूके जैसी जगह का लोग सोचेंगे कि बड़ी बड़ी इजी पोस्टिंग रही होगी, बड़े मज़े किए होंगे घूमने फिरने की और क्या पता, लेकिन UK was also very challenging posting.
हम्म। हम्म। But Hopefully ये हमको पढ़ने को मिलेगा आपकी नेक्स्ट बुक्स में, यूके वाला भी और घाना वाला भी।
Yes. <laughs> घाना वाली तो लिख ली मैंने फर्स्ट, मैं बल्कि घाना पे मैं दो किताबें लिखूँगी क्योंकि मुझे <laughs> मुझे अफ्रीका से बहुत ज़्यादा प्यार है, मेरे हस्बैंड को भी, घनश्याम को भी और मुझे भी।
अच्छा, आपको कुछ ज्यादा ही पसंद आ गया। हम्म।
और आ, क्योंकि जो लिख लिखने का जो एक मोटिवेशन मोटिवेशन तो मोर देन वन है, पर एक मोटिवेशन मेरा ये है कि जो हमारे देश के जो यंगस्टर्स हैं या जो जो जैसे एवरेज इंडियन है तो उसको अफ्रीका के बारे में मालूम नहीं है, अफ्रीका के देशों के बारे में भी मालूम नहीं है।
हम्म।
तो अगर चार आदमी भी मेरी किताब पढ़ेंगे तो चार आदमी अगर उसको समझेंगे तो कुछ मैंने जो भी एंड ऑफ द डे मेरे मतलब पूरा मेरा लाइफ जो है इस देश के लोगों ने ही तो फाइनेंस किया ना।
हम्म।
मेरी जो सैलरी आई वो इस देश के लोगों के टैक्स भरने से मेरी सैलरी मिली मुझे।
हम्म।
तो अब आ, मेरी इतनी जिम्मेवारी तो बनती है कि कुछ तो मैं दूं वापस।
हम्म।
तो ये this is my way of giving back.
नहीं नहीं अच्छा है। और सभी अ, जो एम्बेसडर लेवल पे जो जाते हैं और जो मतलब ऑफिसर्स होते हैं उनको लिखना चाहिए जो अपने एक्सपीरियंसेस हैं, तभी तो लोगों को, क्योंकि उनको और कोई इंटर मतलब इंटरफेस है ही नहीं दूसरे।
हाँ। हाँ। नहीं, बिल्कुल।
आ, लेकिन आप लोग वहाँ पे रहते हैं, सालों तक रहते हैं, तो आपको एक थोड़ा सा सोसाइटी का भी समझ हो जाता है, पॉलिटिक्स का रियलिस्ट वाला जो किताबों में पढ़ते हैं वो वाला नहीं, लिव्ड रियलिटी।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि हर डिप्लोमेट जो जाता है बाहर, जो इतने साल वहाँ पे लगाता है, उनको लिखनी चाहिए बुक्स इस तरीके की।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आखिरी में ये बताइए कि आपके Indian Foreign Service में की सबसे बड़ी कमी क्या है?
एक्चुअली सबसे बड़ी जो कमी है वो पर्सनेल की कमी है।
हम्म।
जब हम लोग यहाँ दिल्ली में जब मेरी पोस्टिंग थी, जॉइंट secretary West यूरोप उस वक्त में थी, तो कई ऐसे एम्बेसडर्स जो हम पे कॉल ऑन करते थे, मिलने आते थे मुझसे, तो वो खुद ही कहते थे कि आप लोग के के ऊपर इतना काम है और आपके पास इतने कम लोग हैं कि इतने में जो, क्योंकि जो अब तो खैर बढ़ गए हैं, मतलब धीरे धीरे फॉरेन सर्विस की साइज़ बढ़ रही है, रिक्रूटमेंट भी बढ़ रहा है, लेकिन बीच में नंबर्स कम हो गए थे और जैसे कि भारत की कहना चाहिए जो presence on the global scene जिस तरह से एक्सप्लोड हुई है उस हिसाब से अब आप अगर आप आज की तारीख में आपने रिक्रूटमेंट कर भी लिया तो वो तो सब यंग होंगे ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उन वो सीनियर लेवल पे तो नहीं होंगे। और सीनियर लेवल पे अगर आपने मान लीजिए आपने लैटरल एंट्री भी करी तो उनको डिप्लोमेसी का एक्सपीरियंस तो नहीं होगा।
हम्म।
तो they will not be experienced. So ये तो over a period of time ही आप इसको रेक्टिफाई कर सकते हैं और इसको बल्कि रेक्टिफाई करना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
क्योंकि अगर हम चाहते हैं इतने डिटेल मतलब में आपको हर चीज़ की अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, क्योंकि आप उस जब तक आपने उस देश को पूरी अच्छी तरह से पूरा इम्बाइब नहीं कर लिया है, उसकी कल्चर को, उसकी पॉलिटिक्स को, मतलब इतना आपको समझ आ जानी चाहिए कि आप you should have the ability कि उनकी तरह आप सोच सके, तभी आप ये तभी फ़ायदा है कि आप आप सोचिए कि मैं मैंने अगर ऐसे किया तो उनका ये रिएक्शन होगा।
हम्म। तभी फायदा है। हम्म।
जब आपको उनका रिएक्शन पहले से अंदाज अंदाज़ा लग जाएगा तभी आप अपने स्टेप्स को correctly you know you can balance them, you can तो जब तक आपके पास लोग नहीं होंगे और इतना हर चीज़ को डेप्थ में स्टडी करने की काबिलियत नहीं होगी, एक्सपर्ट्स नहीं होंगे, तो भारत दुनिया के पटल पे अपनी वो जगह नहीं बना सकता।
हम्म। बिल्कुल। अगर दस साल में देखें तो ऐसे ऐसे कंट्रीज और ऐसे न्यूज़ बहुत आए हैं कि भारत के प्रधानमंत्री चालीस साल बाद इस देश में गए, तीस साल बाद, तो बहुत एक्टिविटी हुई है, बहुत विजिट्स हुई हैं, बहुत सारे फ्रेमवर्क्स डेवलप हुए हैं, बहुत सारे ट्रीटीज साइन हुई हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
और जब तक हम हमारे पास वो स्ट्रेंथ नहीं होगी, क्योंकि आप ऐसा नहीं कर सकते कि साइन कर दिया और छोड़ दिया, उसको फॉलो अप करना पड़ेगा।
हम्म, बिल्कुल।
तो आपका काम बहुत बढ़ गया है पिछले दस पंद्रह साल में, तो उसको मुझे लगता है कि करने के लिए कम से कम वो स्ट्रेंथ तो चाहिए।
बहुत बढ़ गया है।
और आप इतनी कॉम्प्लेक्सिटी होती है, आप इकोनॉमिक डील्स भी करते हो, आप स्ट्रेटेजिक डील्स भी करते हो, तो आपको पता नहीं कितने तरीके के तो एक्सपर्ट्स की सर्विसेज लेनी पड़ेंगी।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो हर हर चीज़ से आपको एक्सपेंड करना ही पड़ेगा IFS को।
मतलब यहाँ तक कि फॉरेन
मुझे तो पता नहीं ट्रांसलेटर्स भी हमारे पास एनफ है या नहीं है।
नहीं है, नहीं है, नहीं है, इनफ ट्रांसलेटर्स नहीं है और टाइप करने के लिए लोग इनफ नहीं है।
हाँ, नहीं होंगे। हम्म।
जैसे कई जगह पे मैंने अपने रिपोर्ट्स खुद टाइप किए हैं। इसीलिए तो फॉरेन सर्विस के लोग रिटायर होकर किताबें आराम से लिख सकते हैं।
आधा आधा मटेरियल तो लिखा हुआ है।
<laughs> क्योंकि सबको टाइपिंग तो सबको आती है।
हम्म।
वरना कोई जिसको हमेशा दूसरे के भरोसे रहने की आदत हो, उसको तो एडजस्ट होने में कितना टाइम लगेगा।
हम्म। सही बात।
हम लोग तो रिटायर होके हम दौड़ना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि हमें तो लाइफ में अकेले सब काम करने की आदत है।
हम्म। बिल्कुल।
New York में जब मैं यूएन में थी तो छः बजे तक तो हमारा यूएन मिनिमम चलता ही था। वापस आते आते तक साढ़े छः, सात बज जाते थे। कोई स्टाफ आपका रुकता थोड़ी है।
हम्म।
अगले दिन अगर कोई स्टेटमेंट बनानी है तो वो टाइप कौन करेगा? खुद ही को टाइप करना पड़ता है ना। तो ये सब चीज़ें जो है
तो इस हिसाब से तो मतलब आईएएस और आईपीएस उनकी तो मौज है मतलब अगर कंपेयर करें कि उनके पास तो इतना स्टाफ रहता है चीजें करने के लिए।
स्टाफ तो होता है, लेकिन ठीक है उनकी टेंशन्स अलग होती हैं। मैं किसी की किसी की मौज दूर से तो दूर के ढोल सुहावने कहते हैं ना, तो
<laughs> हाँ। नहीं कम से कम ये बेसिक चीजें तो होती हैं।
पर ये बेसिक चीज़ें दूसरों के पास अवेलेबल हैं और आप क्योंकि इंडिया में हैं तो जैसे बाहर आपके आ, हर इंडिविजुअल को मेंटेन करने के खर्चे बढ़ जाते हैं ना।
हम्म सरकार के।
भाई सरकार ने मान लीजिए एक एक आदमी एक्स्ट्रा रखा है, किसी मिशन की मान लीजिए पच्चीस की स्ट्रेंथ है, पच्चीस की जगह तीस बनाई तो पाँच आदमी की वहाँ की सैलरी और जाने आने का खर्चा, सबका बैगेज ले जाने का खर्चा, वहाँ रखने का किराया, बच्चों को स्कूल में पढ़ाने का खर्चा, हेल्थ का खर्चा, ये सारा खर्चा भारत सरकार का बढ़ जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। वो तो वहाँ की सैलरी देनी पड़ेगी। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो दिस इज़ ए डिलेमा. तो आ, लेकिन मुझे तो ऐसे it is important.
But this is important necessary है। अच्छा आपको लगता है कि क्योंकि आप इतनी जगह जैसे अभी आप Pakistan में हैं, फिर घाना में चले गए, फिर यूएस में चले गए, फिर यूके में चले गए, पूरा ऑल ओवर द ग्लोब आप लोग जाते हैं।
So
क्या आपको लगता है कि कम से कम एक एरिया दे देना चाहिए रादर देन कि आपको कम से कम पंद्रह बीस साल डेडिकेट करने चाहिए एक एरिया के, तब आप जाके कहीं ना कहीं एक्सपर्ट बनते हो।
hmm हाँ।
मैं ना ये नहीं कह रहा हूँ कि एक यूएस दे दो, बट मान लीजिए नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका उसको एक कंबाइन कर दें, या यूरोप एक दे दें, या अफ्रीका एक दे दें, क्योंकि ऐसा लगता है कि तीन साल इधर गए, फिर यहाँ पे कुछ समझने की कोशिश हो रही थी और बस चीज़ें आई थी समझ में, फिर आपको कहीं और भेज दिया या वापस इंडिया में आपका डेपुटेशन हो गया।
हम्म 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 हम्म।
तो आपको इसका क्या मतलब लगता है?
एक्चुअली आपने ना ये एक बहुत इम्पोर्टेंट डिबेट है जो कि विदेश मंत्रालय के अंदर सालों साल से चली आ रही है।
आईएएस में भी यही चलता है।
हाँ, कि जनरलिस्ट होना चाहिए या कि स्पेशलिस्ट होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
अब दोनों पॉइंट्स के प्लस और माइनस दोनों हैं।
हम्म,
जो जब आप, क्योंकि इसी में से एक व्यक्ति उठ के secretary बनता है, तो जो secretary है तो उसके सामने सिर्फ एक रीजन तो नहीं है, पूरी दुनिया है या मल्टीपल रीजन्स हैं।
बिल्कुल। हम्म,
तो अगर आपने सिर्फ एक्सपर्टीज बनाई तो फिर या तो बायस आ जाएगी कि उस रीजन क्योंकि उसमें रहे हैं तो आपके अटैचमेंट है, तो person will not be even handed with all the regions.
हम्म,
और दूसरी चीज़ ये है कि उनकी जो नॉलेज बेस है उसमें भी बहुत बड़े बड़े
गैप्स होंगे।
गैप्स होंगे, जो कि उनको एक रीजन का तो बहुत पता होगा लेकिन किसी और रीजन का कुछ भी नहीं पता होगा, वहाँ के देशों के नाम भी नहीं पता होंगे। तो जनरल होना भी बहुत आवश्यक है अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में। अब एक मैं भले मेरी फर्स्ट पोस्टिंग अफ्रीका में घाना में थी, तो मैं कई दिन तक रोज़ देखती थी अफ्रीका का नक्शा, क्योंकि 54 देश हैं और कोई तो बहुत छोटे छोटे देश हैं।
<laughs> हम्म, हम्म,
वो कोई अगर कोई जन बात कर रहा है तो आपको इतना तो पता होना चाहिए कि ये ईस्ट में है कि वेस्ट में है, या इस देश का कैपिटल कौन सा है, मतलब नहीं तो आप बेवकूफ़ लगते हैं फिर।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो then you read and you study and तो एक पोस्टिंग में मुझे अफ्रीका की ऊपर से लेके नीचे तक मैंने स्टडी किया कि मुझे सारे देशों के आइडिया हो गए, मोस्टली सबके कैपिटल्स याद हो गए, पॉलिटिक्स अफ्रीका की प्लस माइनस इश्यूज क्या हैं। तो जब तक आप लोगों को मल्टीपल जगहों में नहीं भेजेंगे तब तक उनको वो आएगा नहीं कि how to be the leader.
हम्म। और शायद होता होगा ना कि एक जगह के एक्सपीरियंसेस दूसरी जगह भी काम आ जाते हैं।
काम तो आते ही हैं, जैसे यूएन में मैंने पोस्टिंग किया है तो वहाँ तो वहाँ से तो मुझे सब पोस्ट के लिए I would say कि डेवलपमेंट इश्यूज हैं वो चाहे आप कंट्री एक्स में है चाहे कंट्री वाई में है, issues are the same.
हम्म, हम्म।
So that is true, but at the same time expertise होना भी बहुत आवश्यक है। सो, दोनों चीज़ ज़रूरी है।
तो शायद कहीं ना कहीं एक मिडल वे होना चाहिए जो
तो कोई एक मिडिल वे होना चाहिए जिससे कि आप जब आप नंबर्स को एक्सपैंड करेंगे, जैसे पहले एक बहुत पहले एक हिस्टोरिकल सर्विस होती थी, तो इस तरह से अगर कोई कार्डर जैसे सेपरेटली क्रिएट हुआ जिसमें कि which is only for experts, या आपने जैसे आ, कोई थिंक टैंक को साथ में लगा लिए उस एरिया के, तो थिंक टैंक्स बना लीजिए आप भारत के अंदर डिफरेंट रीजन्स से एसोसिएटेड।
हम्म।
मान लीजिए अफ्रीका पे आपने एक दो या तीन थिंक टैंक्स बन गए और फिर वो आपके जो कंसर्न्ड एरिया की जो डिप्लोमेसी है उनके साथ उनके टच आपने बना दिए।
हम्म। एग्जैक्टली।
तो there are methods by which you can, but Bharat के आगे केवल एक यही चैलेंज तो नहीं है ना, भारत के सामने तो बहुत बड़े बड़े चैलेंजेस हैं।
हम्म।
तो हम लोग जो जो आज की जनरेशन के भारतवासी हैं या हमारी जनरेशन जो अब रिटायर हो गई है, तो हम लोग को ये इस बात का ख्याल रखना पड़ेगा कि हमारे हमारे देश की जो रोटी है वो छोटी है थोड़ी और रिक्वायरमेंट्स बहुत ज़्यादा हैं।
हम्म।
तो इसमें अगर हमें थोड़ी मेहनत ज़्यादा करनी पड़ रही है तो हमें करनी पड़ेगी ना।
बिल्कुल।
आज की तारीख में आज हम हमारे पूर्वजों ने अगर इंडिपेंडेंस के लिए लड़ाई ना की होती तो हम आज इंडिपेंडेंस तो नहीं होती ना हमारे पास।
हम्म।
तो उन्होंने हमारे लिए सैक्रिफाइस किया, तो आज हमें आगे वालों के लिए करना पड़ेगा।
बिल्कुल।
और जो करंट जनरेशन है उनको यही तो देश बनाने की यही तो है मेथड कि जो आज है उनको मेहनत करनी पड़ेगी, शायद कल वालों के लिए, उनके लिए जगह अच्छी बना के जाएंगे वो।
या बिल्कुल। Ma'am wonderful discussion, thank you so much, आपने इतना समय दिया, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके।
Thank you.
Thank you.
आपसे भी बहुत बहुत धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए।